प्रिय छात्रों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं आप सभी को गुणनखंड विधि से वर्गमूल निकालना बताऊंगा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और अच्छा लगेगा तो एक लाइक और नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस जरूर करें। तो देखिए क्वेश्चन है 324 का वर्गमूल गुणनखंड विधि से ज्ञात कीजिए। तो चलिए गुणनखंड विधि से हल करते हैं। तो देखिए 324 है, इसका सबसे पहले तो आपको गुणनखंड निकालना होगा। तो चलिए इसको गुणनखंड निकालते हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें क्या किससे भाग लगेगा, तो सबसे पहले और छोटी संख्या से पहले दीजिएगा, तो इसमें दो से भाग लग जाएगा, तो आपको दो से देना है। दो एकम दो, दो छक बारह, दो दूना चार, यानी दो से भाग देंगे तो एक सौ बासठ आएगा। अब देखिए एक सौ बासठ में दो से भाग लगेगा, हाँ लग जाएगा दो से, तो फिर दे दीजिए दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो। अब इक्यासी आया, इक्यासी आया, इक्यासी में दो से भाग नहीं लगेगा, तो दो के बाद तीन से नहीं लगेगा तो पाँच से देंगे, पाँच से नहीं लगेगा सात से देंगे, इस टाइप से देते रहेंगे। अब देखिए तीन से देंगे, तीन से देंगे तो कितना होगा, तीन दूना छः और तीन सत्ते इक्कीस, यानी सत्ताईस आया। फिर इसमें तीन से लगेगा, तीन मा सत्ताईस, फिर तीन से लगेगा तीन तिहाई नौ, समझ गए। फिर तीन से देंगे तीन एकम तीन, हो गया। आपको डायरेक्ट अगर रहेगा कि अभाज्य गुणनखंड से वर्गमूल निकाल ले तो आप इस तरीके से करके निकाल लीजिएगा, समझ गए। तो कितना आया गुणनखंड, दो गो दो और चार गो तीन आया। तो लिखेंगे इसीलिए किसका गुणनखंड निकालना है, किसका वर्गमूल निकालना है, तीन सौ चौबीस का। तो तीन सौ चौबीस का गुणनखंड कितना आया है, तीन सौ चौबीस का गुणनखंड आया है दो गुने दो गुने तीन गुने तीन गुने तीन, यानी चार गो तीन है। रूट में रहेगा तो समझ आएगा कि वर्गमूल निकालना है, इसीलिए हम रूट में कर दिए हैं। तो देखिए यहाँ कै गो दो है, जोड़ा लगाइए, दो गो दो है तो दो स्क्वायर हो जाएगा, चार गो है तो एगो तीन स्क्वायर, फिर एगो तीन स्क्वायर, समझ गए। तो यहाँ स्क्वायर है तो सब स्क्वायर कट जाएगा किससे, रूट से, तो बच जाएगा दो गुने तीन गुने तीन, तो कितना हुआ, दो तिहाई छः छत्री अठारह हो जाएगा, समझ गए। आप यहाँ ये समझ जाइए कि दो गो के एगो होगा, यानी दो गो दो है तो एगो दो, आप ऐसे नहीं लिखिएगा फिर भी होगा, दो गो दो है तो एगो दो लिख दीजिएगा रूट में से निकालने के लिए, चार गो तीन है तो दो गो हो जाएगा, दस गो रहेगा तो पाँच गो हो जाएगा, ठीक है। जब भी जोड़ा लगेगा तभी निकलेगा, नहीं तो नहीं निकलता है, समझ गए। यहाँ दो स्क्वायर कर दिए थे, तीन के फिर स्क्वायर कर दिए थे, तीन स्क्वायर कर दिए थे, स्क्वायर से सभी स्क्वायर से रूट कट गया, यानी रूट से बाहर आ जाएगा दो गुने तीन गुने तीन, तो कितना है अठारह। तो तीन सौ चौबीस का वर्गमूल कितना हुआ अठारह। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह जरूर समझ में आया होगा, और समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।